हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो भाई एग्जाम का समय निकट आ चुका है, बोर्ड एग्जाम्स काफी जल्द हमारे पास आने वाली है और साथ ही साथ एग्जाम जब निकट आती है तो हमारे मन में एक टेंशन आ जाता है कि सर अभी तक मैं प्रिपरेशन कर रहा था, तो सर मैं, हो सकता है आप में से कोई जेई की पढ़ रहा हो या कोई नीट की पढ़ाई कर रहा हो, या हो सकता है कि आप लोग सिंपल class 12 की बोर्ड एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो। लेकिन सबसे बड़ा सवाल आता है कि सर हमने साल भर मेहनत तो करी थी, लेकिन आखिरी के समय में हम एग्जाम की प्रैक्टिस कैसे करें? मतलब हमें कहां से क्वेश्चन पेपर मिल सकते हैं, हमें कहां से जो पेपर मिल रहे हैं वो एग्जैक्ट एग्जाम के पैटर्न पर बेस्ड हो, ताकि हम 3 घंटे एक बार प्रैक्टिस कर पाए। मेन बोर्ड एग्जाम देने से पहले हम एक बार घर पर बैठकर 3 घंटे पूरा पेपर लिख पाए, पूरी प्रैक्टिस कर पाए। और साथ ही साथ अगर आप नीट या जेई की तैयारी कर रहे थे तो यह बात आपके लिए और भी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि यूजुअली जो बच्चे नीट और जेई के लिए पढ़ रहे होते हैं उनके लिए class 12 का सिलेबस यूजुअली दिसंबर, जनवरी या फरवरी में आकर या जनवरी में ही आकर वो लोग पढ़ना शुरू करते हैं। तो आखिरी के समय में होड़ लगती है कि हमें कहीं से किताब मिल जाए जिसमें हो पूरे सवाल। तो इसी समस्या का समाधान करने के लिए आज मैं आया हूं आप सभी के साथ, है ना। एक किताब लेकर आए हैं हम, ओसवाल पब्लिकेशन की एक किताब है और ये जो बुक है इसमें 36, है ना, let me repeat, 36, 36, 36 sample papers इस किताब में। और ये 36 सैंपल पेपर से इसके अंदर class 12 के सीबीएसई पैटर्न पर बेस्ड है सारे के सारे। आप अगर Biology स्ट्रीम से तो बायो की किताब अलग मिलेगी आपको, और अगर आप Maths स्ट्रीम से तो Maths स्ट्रीम की किताब अलग मिलेगी आपको। साथ ही साथ इसके अंदर English, physical education, computer science, physics, chemistry, bio हो तो Biology और Maths हो तो Maths के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। तो इसके डिस-, इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, आप अमेजॉन वगैरह से जाकर इसे खरीद सकते हैं। और ये जो ओसवाल पब्लिकेशन की बुक है बेटा, यह यकीन मानिए one of the best books है ऑल ओवर इंडिया में सीबीएसई की। तो अगर 36 सैंपल पेपर आपको मिल रहे हैं, 36 सैंपल पेपर मिल रहे हैं, जैसे अगर मैं इस किताब को खोलूं एक बार और आपको यहां पर बताऊं तो इसमें जो सैंपल पेपर है, जैसे फॉर एग्जांपल हम बात करें पहले इंग्लिश सब्जेक्ट की, तो इंग्लिश सब्जेक्ट में 6 सैंपल पेपर, इसके बाद में फिजिकल एजुकेशन में अगले 4, कंप्यूटर साइंस में 4, उसके बाद में Physics, Physics में यहां पर कम से कम 7 सैंपल पेपर है। इसी प्रकार से 7 सैंपल पेपर Chemistry के और Biology के भी सैंपल पेपर से। तो ये जो सैंपल पेपर से ये एग्जैक्ट नीट के पैटर्न पर सॉरी CBSE board के पैटर्न पर बेस्ड होंगे, है ना। आप भले नीट या जेई या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे थे या आप सिंपल बोर्ड की भी तैयारी कर रहे थे, तो ये वाली बुक आपके लिए काफी किफायती रहने वाली है। इस बुक में जैसे मैं खुद भी इस बुक के गो थ्रू हुआ था, है ना। अगर आप में से काफी बच्चे मुझे जानते हैं, अगर नहीं जानते तो बेटा मैं एक बार छोटा सा अपना इंट्रोडक्शन दे देता हूं। मैं पिछले आठ साल से ज्यादा से Physics की क्लासेस ले रहा हूं नीट और जेई के लिए। तो class 12th का ये जो सैंपल पेपर मैंने देखा था, तो इसमें सबसे खास बात यह है कि आपको यह पता होना चाहिए कि आपका पेपर जो है वो कैसा बनेगा। जैसे अगर हम नीट की बात करें, जेई की बात करें, तो हमें पता रहता है कि सर चार नंबर का एक क्वेश्चन आने वाला, उसके अलावा और कुछ नहीं पता होगा। लेकिन जो बोर्ड का सिलेबस होता है, बोर्ड का पेपर बनता है, उसमें हर एक चीज डिफाइंड होती है कि सेक्शन ए जिसमें आएंगे हमारे एमसीक्यूज, तो कितने एमसीक्यूज आने वाले हैं, सेक्शन बी, सेक्शन सी, हर एक में कितने कितने सवाल होने वाले हैं और उसमें कितने कितने मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन रहने वाला है, यह हर एक सब्जेक्ट का सटीकता से दिया गया है इस बुक में। इसके अलावा खास बात यह भी है कि आपको हर एक सवाल का जवाब भी नीचे मिल जाएगा, है ना। जैसे अगर हम एमसीक्यूज की बात करें तो मैंने रैंडम कोई भी सैंपल पेपर उसमें से उठा लिया, तो यहाँ पे एक आईवी कैरेक्टरिस्टिक कर्व दिया हुआ है। तो आईवी कैरेक्टरिस्टिक कर्व हमें पता है सर, हम ये सेमीकंडक्टर में पढ़ते हैं, तो सेमीकंडक्टर में ये एक ऐसा आईवी कैरेक्टरिस्टिक कर्व है, वी और आई के बीच में बना है। और पूछा गया है यहां पर कि यह किस प्रकार के, है ना, या the IV characteristic shows shown in figure represents ohmic, non ohmic insulator या सुपरकंडक्टर। तो ऑब्वियसली बात है किसे इंडिकेट कर रहा है सर, ये एक सेमीकंडक्टर का ग्राफ है, है ना। तो ये सेमीकंडक्टर के बारे में बता रहा है। तो सेमीकंडक्टर मतलब कि हम बोल सकते हैं सर सेमीकंडक्टर या हमें पता है ये एक नॉन ओमिक रहने वाला है। तो यह ग्राफ सीधे सीधे एनसीईआरटी से उठाकर दिया गया है एग्जाम्स में। तो हमें यूजुअली किताब यार एनसीईआरटी की किताब में हमें पता नहीं चल पाता, इतनी सारी चीजें लिखी हुई है उसमें कि क्या इंपॉर्टेंट क्या इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये एक लोती बुक जो है वो आपके सारे सब्जेक्ट्स कवर कर देगी, है ना। तो ये पूरी एक लोती बुक जो है यह आपको अमेजॉन वगैरह पे मिल जाएगी और आप चाहे तो इसे ओसवाल की वेबसाइट से भी डायरेक्टली ऑर्डर कर सकते हैं। मैं उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक डलवा दूंगा। और इस एक ही किताब में जो 36 सैंपल्स है बेटा, सैंपल पेपर से, इसमें आपको सारे के सारे मतलब कि सारे सब्जेक्ट कवर हो जाएंगे और आप रियल टाइम प्रैक्टिस कर सकते हो। मतलब आप देख सकते हो कि अच्छा मुझे हर एक पेपर करने में ये वाले सेक्शन में इतना टाइम लग रहा है, ये वाले सेक्शन में इतना टाइम, ये वाले सेक्शन में इतना टाइम, तो अकॉर्डिंगली एग्जाम में मुझे ये मैनेज करना होगा। इसके अलावा जैसे अगर हम अगले सेक्शन की भी बात करें, जैसे सेक्शन बी की अगर हम बात करते हैं, तो अगर कोई भी क्वेश्चन है तो उसके नीचे उसका पूरा प्रॉपर एक्सप्लेनेशन दिया गया है बुक में।
जैसे एक रैंडम क्वेश्चन उठाते हैं हम कि सेक्शन बी में दिया हुआ है how are EM waves produced by oscillating charge, फिर draw a sketch of linearly polarized EM waves propagating in Z direction, indicate the directions of the oscillating electric and magnetic fields. मतलब आपको पूरा यहाँ पर डायग्राम भी दिया गया है इस बुक में, यहाँ पर एक्सप्लेनेशन के साथ डायग्राम दिया हुआ है कि यार देखो भैया ऐसा डायग्राम बनाना है इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड। हमें पता भी है सर कि इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे के परपेंडिकुलर नाचती है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर नाचेगी और क्या होगा सर, लाइट जो है वो जेड डायरेक्शन में जाएगी। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो इधर वाई डायरेक्शन में नाच रही है, मैग्नेटिक फील्ड एक्स डायरेक्शन में नाच रही है, तो यह और यह हो गया मान के चलो हमारा जेड डायरेक्शन, तो यह एक, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगी और लाइट जो है वो इस डायरेक्शन में ऐसी नाचती हुई आगे चली जाएगी। तो यह सब कुछ पूरा प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के साथ इसमें दिया हुआ है ना, और साथ ही साथ इससे हमें यह भी आइडिया मिलेगा कि हमें किस चैप्टर से थ्योरेटिकल क्वेश्चंस पे ध्यान देना है, किस चैप्टर से न्यूमेरिकल पर ध्यान देना है। तो यह एक काफी काफी इंपॉर्टेंट सी बात होती है जो हमें पता होना चाहिए। जैसे अगर मैं बात करूँ है ना, तो अगर हम ऑप्टिक्स की बात करें तो ऑप्टिक्स में मैक्सिमम डेरिवेशन या न्यूमेरिकल ही पूछे जाते हैं। जैसे सेक्शन बी में हमारे पास ऑप्टिक्स के दो क्वेश्चन है, तो यहां पर दिया हुआ है an equilateral glass prism has refractive index 1.6 in air, calculate the angle of minimum deviation of prism when kept in medium of refractive index. Refractive index दिया हुआ है four root two upon five. तो यह एक मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया गया है। तो इसमें बिल्कुल बेसिक सा न्यूमेरिकल है, हमें पता है सर कि मिनिमम डिविएशन की कंडीशन में म्यू क्या हो जाता है, ये हो जाता है sine A plus delta minimum by two upon में sine A by two upon में साइन ए बाय टू, ठीक है। तो यह फॉर्मूला लगाना है हमें, मिनिमम डिविएशन की कंडीशन है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है और बोला है इक्विलेटरल ग्लास प्रिज्म है, इक्विलेटरल ग्लास प्रिज्म है। तो इक्विलेटरल ग्लास प्रिज्म मतलब क्या हो गया कि ए, ए की वैल्यू कितनी होगी 60 डिग्री, तो उसको रखकर हम पूरा पूरा सॉल्व कर सकते हैं। सिमिलरली इलेक्ट्रोस्टैट से theoretical plus numerical based question होता है। सेक्शन सी में, सेक्शन सी में यूजुअली हमारे पास डेरिवेशंस होते हैं, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशंस जैसे हमारे पास अगर एक कंडक्टर है, एक, अ, करंट कैरिंग रिंग है, उसके कारण मैग्नेटिक फील्ड कितनी होती है, एक्स उसमें एक्सिस के अलोंग किसी भी पॉइंट पर उसका डेरिवेशन, तो ये काफी इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, यह भी इसमें दिया गया है। इसके अलावा सेक्शन सी में यूजुअली डेरिवेशन सी मिलेंगे आपको। सेक्शन डी में कुछ बड़े न्यूमेरिकल्स जिसमें usually A B C part में दिया हुआ होता है। तो कैपेसिटर पर बेस्ड एक क्वेश्चन है। तो ये सारे क्वेश्चंस जो है बेटा वो आपके लिए काफी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल रहने वाले हैं। तो मेन बात यह है कि आपको हर एक क्वेश्चन के साथ साथ उसका सॉल्यूशन भी मिल जाएगा, जिससे आप अपने आप को इंप्रूव कर सकते हो। और अगर आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो कि नहीं सर हम तो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, हमारे पास ऑलरेडी सब्जेक्ट वाइज बुक है, तो फिर ये सैंपल पेपर की बुक आपके लिए और भी ज्यादा बेहतर है। और ये बुक जो है आपके लिए एक तरीके से आप ऐसा बोल सकते हो ना यार कि हमने सब कुछ पढ़ लिया, लेकिन रिवाइज रिवाइज करेंगे फिर से वही खोलेंगे तो फिर मन नहीं करेगा खोलने का, या मन नहीं करेगा उसे पढ़ने का। तो नई चीज जहां से वही इंफॉर्मेशन और ज्यादा बेहतर रिफाइंड तरीके से मिल पाए वो आप इस बुक से ले सकते हैं ना। तो ओसवाल पब्लिकेशन की बुक है, अगर आप कहीं से भी लेते भी हो तो ध्यान रखना कौन सी लेनी है, ओसवाल गुरुकुल। इसमें 36 सैंपल Question Paper से है ना, और उसके बाद में एग्जाम 2023 के लिए है और उसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक तो मैं डलवा ही दूंगा। तो उम्मीद है मेरा ये सजेशन आप सभी के बहुत काम आएगा। And all the very best for your exams, है ना। ये वाला वीडियो मैं इतना ही रखूंगा। All the very best for your board exams, है ना। भगवान करे आप सभी बच्चे जो मेरा ये वीडियो देख रहे हैं वो अपनी बोर्ड एग्जाम्स में 85-90% के ऊपर मार्क्स लेकर आए। All the best, thank you.